Yes, hello everyone, very good morning. Today we are here with the daily current affairs class and today is 25th of November. So आप सभी का स्वागत है। वेरी गुड मॉर्निंग, सारे स्टूडेंट आ चुके हैं, नमस्ते, बढ़िया। चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप बिहार से हैं, बंगाल से हैं, तो आपको पता होगा कि मछली शुभ मानी जाती है, है ना। एग्ज़ाम देने भी जाते हैं तो बोलते हैं कि हम लोग का जब एग्ज़ाम होता था तो एक गली जाता था जो मछली बहुत बिकती थी उसमें, तो उसमें बहुत सारी मछली रहती थी, तैरती हुई रहती थी। ऐसे तो वो कट के बेचने वाली मछली है, लेकिन उसको शुभ माना जाता है। तो आज के क्लास को भी हम मछली से स्टार्ट करेंगे, है ना। मछली तो ये है, ये मछली ऐसे तो ये तैर नहीं रही है, ऐसे ये मरी पड़ी है, लेकिन ठीक है, इसको भी हम शुभ ही मान के चलते हैं। तो ये मछली है और रिसेंटली एक स्टेट है जिसने इस मछली को डिक्लेयर कर दिया है। क्या डिक्लेयर किया है? अपना स्टेट मछली डिक्लेयर किया है। तो बहुत सारी चर्चा है जिस जिसको आज हम करने वाले हैं। कौन सा स्टेट है जिसने रिसेंटली घोल, इसका नाम है, इसका नाम है घोल मछली, ठीक है। तो मछली का नाम क्या है? घोल। अब इस घोल मछली को किस स्टेट ने अपना स्टेट मछली डिक्लेयर कर दिया है? First question. सेकेंड क्वेश्चन इसी से आता है कि बिहार स्टेट की मछली, स्टेट मछली कौन सी है? बिहार स्टेट फिश, ठीक है, ये कौन सी मछली है? और भी बात कर सकते हैं हम, जैसे कि 2023 में बहुत अच्छे घोल मछली is in Gujarat, ठीक है। तो ये घोल मछली जो है किसने, घोल कह सकते हैं आप इसको, गुजरात ने इसको अपना स्टेट फिश डिक्लेयर कर दिया है, आप ये याद रखिएगा। फाइन। बिहार की स्टेट फिश कौन सी है ये आपको बताना है। 2023 में हमें पता है, 2023 में, कि बिहार अपने मछली के उत्पादन में 8.46 मेट्रिक लाख मेट्रिक टन तक सेल्फ सफिशिएंट हो चुका है। फाइन, ये भी हम जानते हैं। मछली का उत्पादन है ना, मछली का उत्पादन, अब बात क्या आता है कि जब हम मछली के उत्पादन की बात करते हैं, प्रोडक्शन की बात करते हैं, तो बिहार में आपको पता है कि बिहार का समुद्री तट नहीं है, यानी कि हम ओशन से बॉर्डर टच नहीं करते हैं, बंगाल की खाड़ी से बॉर्डर टच नहीं हो रही है हमारी। फाइन, तो हम क्या है, एक लैंडलॉक्ड स्टेट है। तो हम लैंडलॉक्ड स्टेट है, यानी कि हमारे आसपास क्या है, पूरा स्थल स्थल ही है। झारखंड है, ऊपर नेपाल है, उत्तर प्रदेश है, वेस्ट बंगाल है। इस कारण से हम किस टाइप का प्रोडक्शन करते हैं, हम इनलैंड इनलैंड फिशिंग करते हैं। इनलैंड फिशिंग का मतलब क्या होता है? इनलैंड फिशिंग का मतलब होता है कि स्टेट में ही जो अलग-अलग जल निकाय है, जैसे कि तालाब हो गया या फिर आपके नदियाँ हो गई, पोखर हो गया, उसमें ही हम मछली का उत्पादन करते हैं।
और बाकी जो स्टेट है जिनके पास जिनके पास आसपास में बॉर्डर टच हो रहा है समुद्र से, वो कौन से कौन से मछली का उत्पादन करते हैं, तो उसको कहते हैं मेरीन फिशिंग, ठीक है। तो वो मेराइन फिशिंग करते हैं, यानी कि वो समुद्री तट उनका टच है, तो वो समुद्री मछली का डोमेस्टिक डोमेस्टिकेशन कर रहे हैं और उसको एक्सपोर्ट के लिए भी भेज रहे हैं। जैसे आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा मछली उत्पादन में मेरीन फिशिंग में नंबर वन है आंध्र प्रदेश। अगर हम इनलैंड फिशिंग की बात करेंगे तो Current Affairs में आप जानते हैं कि नंबर वन पे उत्तर प्रदेश आ गया है, इसके पास बाईस point four six lakh metric ton है, है ना, बाईस लाख बाईस लाख मीट्रिक टन के आसपास उत्तर प्रदेश अपना इनलैंड फिशिंग कर रहा है। तो ये सारे चर्चा हमने की। अब बात आता है कि कैसे ये जो आपकी घोल मछली है इसको किस तरह से गुजरात ने सोचा कि हम इसको ही अपना स्टेट फिश बनाएंगे। क्या कोई और मछली के बारे में भी गुजरात सोच रहा था? तो हाँ, एक मछली है रिबन फिश, ठीक है, तो रिबन फिश के बारे में भी गुजरात सोच रहा था। और दूसरी मछली थी बॉम्बे डक, ठीक है। तो आपसे ये पूछा जा सकता है, क्योंकि बॉम्बे डक को मैंने कुछ दिन पहले भी Current Affairs में आपका कवर करवाया था, आपसे ये पूछा जा सकता है कि रिसेंटली न्यूज़ बॉम्बे डक किस चीज़ की प्रजाति है, तो आपको लगेगा कि ये डक की, बत्तख की, चिड़िया की प्रजाति है। आप वहाँ बोलेंगे कि नहीं, ये किस चीज़ की प्रजाति है, ये जो है ये मछली की प्रजाति है। फाइन, क्लियर है। अब हम देख रहे हैं कि इसको क्यों चुना गया। इसको इसलिए चुना गया क्योंकि पहले तो ये बहुत ही कम संख्या में मौजूद है, इसका संरक्षण करना बहुत ही इम्पोर्टेंट हो गया है, यानी कि इसको अब इसका रिजर्व इसको रिजर्व करना इम्पोर्टेंट हो गया है, इस कारण से इसको चुना गया है। साथ ही साथ हम जानते हैं कि ऐसे तो इसका जो मूल है, मतलब अगर मछली आपने कभी खरीदा है तो पर किलो में आपके आसपास कितने रुपए किलो मछली मिल रहा है, बताइएगा ज़रा। मछली में आपको कौन सा पीस पसंद है? अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं, आपको मूड़ी पसंद है कि पेटी पसंद है कि पुच्छी पसंद है, जो भी है, फाइन। तो मछली जो है ये मिलती है पाँच हज़ार से लेके पंद्रह हज़ार रुपये प्रति किलो, ठीक है, इसका इतना ज़्यादा मूल है। लेकिन इसका जो ब्लैडर है, ठीक है, तो इसका जो ब्लैडर है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। बहुत अच्छा, बहुत सारे स्टूडेंट बता रहे हैं कि बिहार में मधुबनी में ज़्यादा मछली का उत्पादन होता है। एक्सीलेंट। अच्छा, आप मछली नहीं खाते हैं। मछली खाने से ऐसा बोलते हैं कि इसमें ओमेगा थ्री ज़्यादा होता है, तो जिसके कारण आईक्यू लेवल बहुत अच्छा बढ़ जाता है। तो मछली जो नॉन वेजिटेरियन है कहते हैं कि उनको मछली खाना चाहिए। बहुत बार ऐसी कुछ बीमारियां भी होती हैं जिसमें मछली को रिकमेंड भी किया जाता है। खैर, हम बात क्या कर रहे थे, हम बात कर रहे थे इसके ब्लैडर की, है ना। तो ब्लैडर, इसका सिर्फ ब्लैडर ब्लैडर जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये पर किलो मिलता है।
क्यों ब्लैडर इतना महंगा मिलता है इसका? ब्लैडर इसलिए इसका इतना महंगा मिलता है क्योंकि ब्लैडर का मेडिसिनल इंपॉर्टेंस है, यानी ये दवाई बनाने के काम आती है, मेडिसिन के क्षेत्र में इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। कौन से ऐसे कंट्री हैं जो मेडिसिनल इंपॉर्टेंस के लिए ब्लैडर का इस्तेमाल करते हैं? तो आप जानते हैं कौन सा कंट्री हो सकता है, चाइना ही ये सब काम कर सकता है। तो चाइना, हांगकांग इस टाइप के ऐसे जो देश हैं वो इस मछली का ब्लैडर उत्पादन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो अगर चाइना, हांगकांग जैसे देश इसका ब्लैडर ब्लैडर को लेकर मेडिसिनल यूज़ करते हैं तो ये भी है कि यानी कि इस मछली का एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, तो आप समझ रहे हैं कि ये सारे क्या-क्या कैरेक्टर हैं, कम है ये संख्या में, इसका रिजर्वेशन करना, इसको कंजर्व करना ज़रूरी है, इसका संरक्षण करना ज़रूरी है। साथ ही साथ आप जान रहे हैं कि इसका मेडिसिनल इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है क्योंकि ब्लैडर है ना, क्योंकि इसका जो ब्लैडर है उसका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। फाइन, इसका कॉस्ट भी ज़्यादा है और गुजरात इसका उत्पादन करना चाहता है, गुजरात ऑलरेडी इसका उत्पादन कर रहा है, इस कारण से इसको चुना गया है। इसमें ओमेगा थ्री की मात्रा ज़्यादा है, ओमेगा थ्री, और आईक्यू लेवल कहते हैं कि इसको, इसका कंजम्पशन करने से आईक्यू लेवल भी बढ़ जाता है। गुड फॉर आई, मछली को कहते हैं कि मछली खाने से आंख की रोशनी बढ़ जाती है या आंख की रोशनी के लिए भी फायदेमंद होता है। हाँ, सुबह सुबह फ्राइडे का दिन है, मछली मछली का बात कर लिए हैं, आज लगता है सबके घर में आएगा। इकोनॉमिक वैल्यू है, कहाँ मौजूद है, कहाँ पाया जाता है? इंडो पैसिफिक एरिया में ये पाया जाता है। और बिहार और भारत में कौन-कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ ये मिलेगा? तो ये गुजरात के साथ-साथ ये महाराष्ट्र में भी पाया जाता है। फाइन, तो ये दो स्टेट्स हैं जहाँ पे आपको ये मछली मिलती है। तो इस मछली के बारे में हमने सब कुछ जान लिया है। डोमेस्टिक के साथ साथ ये ज़्यादा इंटरनेशनल मार्केट में जनरली जो गुजरात के लोग होते हैं, तो गुजरात में ऐसे भी वेजिटेरियन लोग ज़्यादा हैं, तो डोमेस्टिक कंजम्पशन इसका कम है, यानी कि देश में कम लोग इसका कंजम्पशन कर रहे हैं, लेकिन बाहर इंटरनेशनल मार्केट में इसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। गुजरात ने भी इस साल मछली के प्रोडक्शन में four point, eight point four seven lakh metric ton का मुकाम हासिल किया है। मतलब ये अच्छा एक नंबर है जो कि गुजरात दिखा रहा है। लेकिन गुजरात में जो बेहतरीन बात वो ये है कि समझ लीजिए कि आठ लाख एट पॉइंट ये सेवन फोर होगा, है ना, eight point seven four lakh metric ton का ये प्रोडक्शन कर रहा है। लेकिन जो कमेंडेबल बात ये है कि उसमें से 2.3 लाख मीट्रिक टन को ये बाहर देशों में एक्सपोर्ट कर रहा है। तो जब ये एक्सपोर्ट ज़्यादा करता है तो उससे इसको ज़्यादा फायदा मिलता है। फाइन, सो ये हो गई आपकी घोल मछली के बारे में सारी जानकारियां जो आपने इकट्ठा कर ली, राइट। आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आपके सामने एक क्वेश्चन है यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन, और आप मुझे बताएंगे कि आपके सामने छह कंट्री हैं जहां पे आप आइसलैंड देख रहे हैं।
लिक लिकटेस्टाइन देख रहे हैं, ठीक है, एक ये देश हो गया, डेनमार्क है, नॉर्वे है, स्वीडन है और स्विट्जरलैंड है। अब आपको बताना है कि जो यूरोपियन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की हम बात कर रहे हैं, हमारा आज का सेकंड टॉपिक है, मछली से शुरुआत की थी हमने, क्लास अच्छा जाएगा, है ना। तो अब हमारा जो सेकंड टॉपिक है इसमें कौन कौन से देश शामिल है, ये आपका क्वेश्चन है। फाइन जी, तब तक मैं यहाँ पे ये ऑन कर दूँ, हाँ ओके। तो आइसलैंड दिख रहा है आपको। अच्छा, ये जो दूसरा देश का नाम लिखा है इससे आपको कुछ याद आ रहा है? लिकटेस्टाइन। अब इस देश से आपको क्या याद आ रहा है? ये जो लिकटेस्टाइन है, इस देश से आपको कुछ याद आ रहा है? ये देश और एक और देश उज़्बेकिस्तान, ठीक है, उज़्बेकिस्तान। अगर हम बोलेंगे कि ये दोनों देश, यानी कि ये और ये उज़्बेकिस्तान और जो आपका लिकटेस्टाइन है, ये क्यों इम्पोर्टेंट है, ये दोनों देश क्यों इम्पोर्टेंट है, एनी आइडिया? तो ये दोनों देश इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि पूरी दुनिया की अगर हम बात करेंगे, पूरे ग्लोब की बात करेंगे, तो सिर्फ यही दो ऐसे स्टेट, यही दो ऐसे कंट्री हैं, है ना, यही दो सिर्फ ऐसे कंट्री हैं जो कि डबल लैंडलॉक्ड हैं। डबल लैंडलॉक्ड का मतलब क्या होता है? सिर्फ यही दोनों डबल लैंडलॉक्ड हैं। देखिए, डबल लैंडलॉक्ड का मतलब क्या होगा? अब जैसे कि मान लो बिहार का मैप अगर आपको याद है तो बिहार है यहाँ पे, है ना, और बिहार के बगल में कौन सा स्टेट है? वेस्ट बंगाल है, ठीक है, पश्चिम बंगाल। और बिहार जो है वो चारों तरफ से लैंडलॉक्ड है, बिहार चारों तरफ से लैंडलॉक्ड है, यानी कि बिहार के आसपास सिर्फ स्थल स्थल है, कहीं पे भी समुद्र नहीं है। फाइन, लैंडलॉक्ड है और बगल में जो वेस्ट बंगाल है, वेस्ट बंगाल के जस्ट बगल में आपका बे ऑफ बंगाल आ जाता है, ठीक है। तो यानी कि बिहार एक ऐसे स्टेट से टच कर रहा है बॉर्डर जो कि दूसरे वो अपना बॉर्डर समुद्र से टच कर रहा है। तो ये डबल लैंडलॉक का कंडीशन नहीं है। अगर हम एक ऐसे स्टेट या कंट्री की बात करें जो इसके चारों तरफ सिर्फ और सिर्फ लैंड है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ अलग अलग देश हैं और उन देशों के चारों तरफ भी लैंड है, ठीक है, उन देशों के चारों तरफ भी लैंड है, यानी कि उसके पड़ोसी मुल्क में भी समुद्र का बॉर्डर टच नहीं हो रहा है, उसको हम डबली लैंडलॉक्ड कहते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको अगर मैप दिखाऊं तो पूरे पूरे दुनिया में सिर्फ दो ही ऐसे, ठीक है, पूरी दुनिया में सिर्फ दो ही ऐसे कंट्री हैं, ये आपका लिechtenstein आपको दिख रहा है और दूसरा उज्बेकिस्तान, जो कि डबली लैंडलॉक्ड है। फाइन, क्लियर है?
अब हम देखेंगे ये क्वेश्चन क्या था हमारा, तो ये ये तो आपको क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन क्या था कि ई एफ टी ए ये क्या है और इसमें कौन कौन से देश हैं। तो इसमें आइसलैंड है, इसमें ये लिच जो इसका नाम है लिक्टेस्टाइन, ये भी है इसमें, ठीक है। डेनमार्क नहीं है, नॉर्वे है, स्वीडन नहीं है, स्विट्जरलैंड है। तो आपको मिल गए चार ऐसे देश जो कि E F T A association के मेंबर हैं, यानी यूरोपियन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ये मेंबर हैं। ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। 1960 में इसको फॉर्म किया गया था। और ये चारों देश क्या करते हैं, ये इनका फ्री ट्रेड एग्रीमेंट चलता है। ये आपस में जो भी व्यापार करते हैं उसमें टैक्स नहीं लगाते हैं, उनका फ्री ट्रेड होता है और साथ ही साथ ये एक दूसरे को अर्थव्यवस्था में सपोर्ट करते हैं, यानी कि इकोनॉमिक इंटीग्रेशन भी इनका है। फाइन, ये क्लियर हो गया आपको। ये कब बना था, क्यों बना था, तो स्टॉकहोम, स्टॉकहोम में कन्वेंशन हुआ था, ठीक है। भले वो स्वीडन का स्टॉकहोम है, लेकिन कन्वेंशन जो है वो स्टॉकहोम में ही हुआ था। और ये ये जो ई एफ टी ए है वो स्टॉकहोम कन्वेंशन से बनाया गया था। फाइन, अगर आप मैप में देखते हैं तो स्विट्जरलैंड के जस्ट बगल में आपको ये लिचेस्टाइन दिख रहा है, जिसका कैपिटल वादूज है, ठीक है, वादूज इसका कैपिटल है। फाइन, बाकी जो देश हैं वो आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। यहाँ पे ये सारे देश हैं, जो चार देश जो इसमें इन्वॉल्व हैं। कौन कौन से वो देश हैं जो इसमें इन्वॉल्व हैं? आइसलैंड, ठीक है, तो आइसलैंड है यहाँ पे एक, ये हो गया। उसके बाद आप लिस्टेस्टाइन को देख रहे हैं क्योंकि उसको स्विट्जरलैंड में बहुत छोटा सा देश है तो यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा होगा। और उसके बाद आप देख रहे हैं नॉर्वे, और नॉर्वे के साथ आपको स्विट्जरलैंड। फाइन, तो ये सारे देश हैं जो कि इसमें इन्वॉल्व हैं। डबली लैंडलॉक भी हम समझ गए हैं। अब बात है कि हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, न्यूज़ क्या है, तो भारत और यूरोपियन फ्री ट्रेड एसोसिएशन जो ई एफ टी ए है, इसने अभी एक नेगोशिएशन साइन किया है कि ये आपस में मध्यस्थता कर रहे हैं किस चीज़ को लेके, तो ये इकोनॉमिक पार्टनरशिप को लेकर बात कर रहे हैं। यानी कि ई एफ टी ए भारत के साथ कह रहा है कि वो उनके साथ भी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर सकता है। और ई एफ टी ए जो है वो 1960 में स्टॉकहोम कन्वेंशन से बना था। इसका बेसिक एजेंडा क्या है कि ये फ्री ट्रेड और इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को सपोर्ट करेगा। फाइन, मेंबर्स आप जान चुके हैं, और नॉर्वे है, स्विट्जरलैंड है, आइसलैंड है, लिस्टेस्टाइन है, ये सारे इसके मेंबर हैं। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो जेनेवा में है, राइट। अब हम चलेंगे थर्ड टॉपिक की ओर। थर्ड टॉपिक भी इंटरेस्टिंग है, ये भी मैप से रिलेटेड है। आपने काफ़ी बार ब्लैक सी सुना है, ब्लैक सी में बहुत सारे रिवर अपना पानी देते हैं। जैसे कि हमारे देश में क्या होता है, बे ऑफ बंगाल में गंगा नदी और जो मेजर साउथ की नदियां हैं, तो आप जान रहे हैं गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, वो सारे अपने पानी कहाँ पे उनका उत्सर्जन होता है, तो सब पानी जो है वो ड्रेन करते हैं बे ऑफ बंगाल में, है ना। तो उसी तरह से आपसे पूछा जा रहा है कि ब्लैक सी में कौन कौन सी नदियां हैं जो कि अपना पानी ड्रेन करती है, ठीक है। तो आपको बताना है कि अपना पानी कौन कौन सी नदियां इसमें अपना पानी ब्लैक सी में गिराती हैं। अब ये क्वेश्चन जो है वो मैं ये नहीं पूछ रही हूँ कि कौन कौन सी नदियां हैं, the question is कि इनमें से कितनी नदियां हैं। कुछ लोग कह रहे हैं दो हैं, कुछ लोग कह रहे हैं तीन हैं, और कुछ लोग कह रहे हैं कि मैं इस क्वेश्चन को स्किप करना चाहता हूँ, चाहती हूँ, और आ, कुछ लोगों का आंसर है कि चारों हो जाएंगी। देखिए गोविंद का एलिमिनेट करने का तरीका बहुत अच्छा लगा, ठीक है। गोविंद ने कहा कि वोल्गा जो है, वोल्गा ये कैस्पियन सी, कैस्पियन सी में अपना पानी गिराती है, राइट। जब वोल्गा कैस्पियन सी में अपना पानी गिराती है और बाकी जो तीनों नदियां आपको दिख रही हैं जो कि है डैनु डैनुबे, डैनुबे काफ़ी फेम, फेमस यूरोपियन रिवर है, नेपियर इसका नाम डी से है लेकिन इसको नेपियर कहते हैं, और इसका भी नाम डी से है लेकिन इसको निस्तर कहते हैं, ठीक है। तो ये तीनों वो नदियां हैं, बहुत इंपॉर्टेंट नदियां हैं जो कि अपना पानी कहाँ ड्रेन करती हैं, ये तीनों अपना पानी ब्लैक सी में ड्रेन करती हैं। अब आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ब्लैक सी के आसपास की सारी नदी, सारे कंट्रीज़ का नाम आपने बताना है और कैस्पियन सी के आसपास के सारे कंट्रीज़ का आपको नाम बताना है, यानी कि वो सारी कंट्री जो कि ब्लैक सी और कैस्पियन सी से अपना बॉर्डर, अलग अलग क्वेश्चन है, ब्लैक सी से वो सारी कंट्री जो अपना बॉर्डर टच करती है और कैस्पियन सी से वो सारी कंट्री जो अपना बॉर्डर टच करती है। एक तो बात ये हो गई, और दूसरी बात हो गई कि जब भी हम कुछ पढ़ते हैं तो हमें पता है कि ज्योग्राफी भी हम पढ़ रहे हैं तो करंट क्या है, तो इस इसमें भी मछली से ही कुछ रिलेशन है इसका, आइए समझते हैं, ठीक है। तो पहले हम देखेंगे कि रिवर का हम मैप देख लेते हैं। ये आपको डैनुबे दिख रही है, ये निस्टर दिख रही है, राइट, और ये नेपियर दिख रही है। ये तीनों नदियां, ये तीनों नदियां अपना पानी कहाँ पे गिरा रही हैं, ड्रेन कर रही हैं, ये ब्लैक सी में अपना पानी ड्रेन कर रही हैं। अब बात क्या आता है, अब बात आता है कि वोल्गा, तो ये देखिएगा कैस्पियन सी और वोल्गा ये रशिया से होते हुए ये कैस्पियन सी में अपना पानी ड्रेन कर रही है। क्लियर है, ये मैप हमने क्लियर कर लिया। अब मैप क्या आता है, अब बात आता है मछली का बात, ठीक है। तो current affairs में फिर से एक मछली आपको दिख रही है। अब ये मछली क्या है, तो बेसिकली ये मछली जो है वो ऑलरेडी इसका IUCN category में, आप जानते हैं कि IUCN का साइट्स है। साइट्स क्या कहता है, convention on the international trade in endangered species of wild flora and fauna, यानी आप इसका जो भी ऐसे जो भी ऐसे प्रजाति हैं जो कि बहुत ही विलुप्त हो रहे हैं या लुप्त प्राय हैं, उनका आप ट्रेड या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर उनका इंटरनेशनल मार्केट में डिमांड बढ़ेगा तो लोग उसका इलीगली उसको पोचिंग करेंगे। पोचिंग करने का मतलब क्या होता है कि इलीगली उसको मारना, जो कि अलाउड नहीं है, उनको वो हंट करेंगे और उसके बाद इंटरनेशनल मार्केट में उनको बेच देंगे। तो न्यूज़ यही है, एक नया स्टडी आया है जो कि कह रहा है कि अभी इलीगल ट्रेड हो रहा है। किस चीज़ का इलीगल ट्रेड हो रहा है? ये जो है वो आपका सटर्जन, सटर्जन ये मछली है, क्या नाम है इसका? सर सटर्जन इसका नाम है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सटर्जन इस मछली का नाम है और इसका इलीगल ट्रेड हो रहा है। कहाँ पे इसका इलीगल ट्रेड हो रहा है? तो ये कहाँ मिलती है? ये डैनुबे में मिलती है, यानी कि डैनुबे में मिलती है। इसका मतलब है कि बुल्गारिया, रोमानिया, सर्बिया और यूक्रेन में इसका इलीगल ट्रेड हो रहा है। और कन्वेंशन के अकॉर्डिंग आप जानते हैं कि 1998 में ये कहा गया है कि साइट्स में जो भी स्पीशीज लिस्टेड हैं वो विलुप्त प्राय हैं, वो लुप्त प्राय हैं, यानी कि एंडेंजर्ड हैं, जिसके कारण आप इसका ट्रेड नहीं कर सकते हैं। फाइन। अब हम रिवर्स की बात करेंगे तो डैनुबे जो है, डैनुबे एक्चुअली पूरे यूरोप में जो सबसे लंबी नदी है वो है वोल्गा, ठीक है, जिसका मैप आपने देखा, आपने ये जाना कि वो कैस्पियन सी में अपना पानी गिराती है। और जो सेकंड सबसे लॉन्गेस्ट नदी है, लंबी बहती है, वो है आपकी डैनुबे। डैनुबे ये राइज करती है ब्लैक फॉरेस्ट से, जो कि वेस्टर्न जर्मनी में है, और वहां से ये फ्लो करती है 2850 किलोमीटर्स और फिर ये ब्लैक सी में अपना पानी गिराती है। फोर्थ नदी कौन सी है? तो देखिए फर्स्ट पे वोल्गा हो गई, सेकंड पे डैनुबे हो गई, थर्ड पे यूराल हो गई, ठीक है। यूरोप में जो सबसे लंबी नदी है वो वोल्गा है, सेकंड पे डैनुबे है, थर्ड पे यूराल है और फोर्थ पे है नेपियर। तो नेपियर ये कहाँ पे निकल, कहाँ से निकलती है? तो ये वेस्टर्न रशिया से होते हुए बेलारूस, यूक्रेन और फिर अपना पानी ब्लैक सी में ये गिराती है। नेक्स्ट हम देखेंगे तो ये आप जान रहे हैं कि डानेस्टर, ये जो निस्टर नदी है ये कहाँ से निकल रही है? तो ये यूक्रेन की नदी है, ठीक है, और ये यूक्रेन और मोल्डोवा ये जगह से ये निकल रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उसी साइड नॉर्थ में ये स्टार्ट होती है, ओरिजिन होता है, और फिर ये ओदेसा के पास, ओदेसा पोर्ट आपको याद होगा कि यूक्रेन का ये वही पोर्ट है जिस पर रशिया ने अटैक किया था, तो ओदेसा के पास ये ब्लैक सी में अपना पानी गिराती है। और वोल्गा, वोल्गा के पास आप जान रहे हैं कि वाल्दाई हिल्स में ये निकलती है जो मॉस्को में है, और फिर ये कैस्पियन सी में अपना पानी गिराती है। अब एक क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था कि आपको ये पता होना चाहिए कि ब्लैक सी के चारों ओर कौन कौन से देश हैं और कैस्पियन सी के चारों ओर कौन कौन से देश हैं। तो इसका मैं आपको ट्रिक बता देती हूँ। पहले भी बात किया था हमने, आपको बोला गया था बर्गर टी याद रखने, ठीक है। तो बर्गर आप जब ऑर्डर करते हैं तो आपको याद होगा कि बर्गर के ऊपर आजकल एक ऐसा चला है कि ये टूथपिक जैसा लगा देता है, है ना। तो अब बर्गर और बर्गर के साथ आपको क्या याद रखना है, टी, ठीक है। इसमें ई नहीं है। बी से हो गया आपका बुल्गारिया, यू से हो गया आपका यूक्रेन, फिर एक आर से हो गया रोमानिया, जी से हो गया जॉर्जिया, आर से हो गया आपका रशिया, और टी से क्या है, तो टी से आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए टी से क्या है, दिख रहा है आपको टर्की। तो ये बर्गर टी वो देश है जिससे जिससे आपका बॉर्डर टच करती है Caspian Sea, मतलब sorry Black Sea, Black Sea अपना बॉर्डर, बी से ब्लैक, बी से बर्गर, ये आप याद रखेंगे। अब आता है कैस्पियन, तो कैस्पियन में आप देखिएगा आपको मेरा नाम याद होगा, है ना, मेरा नाम क्या है, कीर्ति है, तो इसको हम आई को ए लगा देते हैं, ठीक है, तो मेरा पुलिंग वर्जन, तो अब हम इससे याद रख सकते हैं, या फिर लोग और भी बताते हैं, तारिक भी बताते हैं, ठीक है, तो तारिक आप याद रख सकते हैं, ऐसे करके आप बहुत सारे नाम इसके बना सकते हैं। तो कैस्पियन सी के जो कंट्रीज हैं वो कौन कौन से हैं, तो के से आपका क्या हो गया कजाकिस्तान, आई से क्या हो गया, अब आई में लोग ईरान और इराक में कंफ्यूज करते हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि वो ईरान है या इराक है, पढ़ाया हुआ है। आर से क्या हो गया रशिया है, टी से हो गया तुर्कमेनिस्तान और ए से हो गया अजरबैजान। तो ये आपकी कैस्पियन सी से टच करने वाले देश हैं। आई से बता दीजिए आप कि आई से जो है वो ईरान, सोच लीजिए कि ईरान जो है वो भारत उस साइड है ना, भारत के साइड है, और फारेस्ट में मतलब ईरान से भी दूर हमारे पास क्या है, इराक है। तो अब आपको हिंट मिल गया है, अब आप इसका बता सकते हैं trick, right. Yes, next question हम देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन स्पेस मिशन से रिलेटेड है। तो स्पेस में, स्पेस में क्या है, तो स्पेस में पूछा जा रहा है जूस, हायाबुसा, हायाबुसा तो एक बाइक का भी नाम है ना, ठीक है, और नेक्स्ट है न्यू हॉरिजन। तो ये तीन आपके पास मिशंस हैं, ठीक। अब तीन मिशन है और तीन एजेंसी है, तो तीन मिशन के तीन एजेंसी, राइट, इराक है, ठीक है। तो तीन मिशन के तीन एजेंसी है, आपको बताना है कि इसमें ऑलरेडी लिखा हुआ है कौन किससे मैच किया हुआ है, आप बताइए कौन सा गलत मैच किया हुआ है। क्या जूस मिशन जो है वो आपका यूरोपियन स्पेस एजेंसी का है, फर्स्ट आपसे ये पूछा गया है। क्या हायाबुसा, हायाबुसा नाम से पता चल रहा होगा आपको कि ये क्या पूछा जा रहा है कि क्या ये नासा का है, और फिर आपसे पूछा जा रहा है कि न्यू हॉरिजन, न्यू हॉरिजन किस चीज़ के लिए आपको पता है, न्यू हॉरिजन जो है वो प्लूटो के आ, को डिस्कवर करने के लिए, प्लूटो के बारे में और पढ़ने के लिए। हायाबुसा किस चीज से रिलेटेड है? हायाबुसा एक्चुअली एक राइगू, राइगू एस्ट्रॉयड है, क्षुद्र ग्रह है, इससे रिलेटेड है, इसको डिस्कवर करने के लिए है। और जूस तो आप समझ ही रहे हैं कि ये जुपिटर का है, ठीक है, तो जूस किसका है? जुपिटर का है, ये इससे रिलेटेड है। अब आप देख रहे हैं मैच द फॉलोइंग में, तो actually JUICE mission European Space Agency का है, जो कि जुपिटर के आईसी मून मिशन के बारे में है। जुपिटर और उसके जो नेचुरल ग्रह हैं, नेचुरल सैटेलाइट्स हैं, उसको पढ़ने के बारे में है। तो फर्स्ट आपका सही है, तो फर्स्ट आपका गलत नहीं है, ये वन जो है वो नहीं होगा यहाँ पे, राइट। अब बात आता है कि हायाबुसा और न्यू हॉरिजन। तो न्यू हॉरिजन एक्चुअली नासा का है और हायाबुसा नाम से भी आपको पता होगा, बाइक हायाबुसा का था, है ना, तो ये आपका जापान का है। तो यानी सेकंड और थर्ड आपका इनकरेक्ट हो जाएगा, आंसर क्या हो जाएगा, टू एंड थ्री। क्लियर है? तो आइए इसको समझ लेंगे जरा। तो ये जुपिटर आईसी मून एक्सप्लोरर, ये जुपिटर आईसी मून एक्सप्लोरर ये किसका मिशन है? तो आप देख रहे हैं कि जुपिटर आईसी मून एक्सप्लोरर ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी का ये मिशन है, जहां पे हम गैनीमेड और जुपिटर के अन्य जो नेचुरल ग्रह हैं, जुपिटर के जितने मून्स हैं उसको हम डिस्कवर करेंगे। आप मुझे बताइए कि ये, क्योंकि ये चेंज होते रहता है डेटा, कि सैटर्न के पास कितने मून हैं और जुपिटर के पास कितने मून हैं, दोनों में से किसके पास ज़्यादा मून्स हैं? फाइन, क्लियर है। अब हायाबुसा किस बारे में था, तो आपको फिर से बता दिया जाए कि जो जापान का स्पेस एजेंसी है वो राइगू, राइगू क्या है? तो राइगू एक्चुअली एक एस्ट्रॉयड है। एस्ट्रॉयड क्या होता है आप जानते हैं कि मार्स और जुपिटर के बीच में एक एस्ट्रॉयड बेल्ट है, यानी मंगल ग्रह और बृहस्पति ग्रह के बीच में एक एस्ट्रॉयड बेल्ट है और उसी में से बहुत सारे एस्ट्रॉयड्स का हमने नाम दिया हुआ है। रिसेंटली भी आपने सुना होगा कि हम बेनू को, बेनू के बारे में नासा ने अपना एक कैप्सूल भेजा था जिसमें से एक मुट्ठी, एक मुट्ठी सिंदूर नहीं, एक मुट्ठी मिट्टी जो कि बेनू का था, ठीक है, तो एक मुट्ठी आ, मिट्टी हमने अपने कैप्सूल में, नासा ने अपने कैप्सूल में डाला और फिर नासा में वो लैंड कर गया फ्लोरिडा के पास और नासा अब उस पर रिसर्च करने वाला है। Bennu was also in news, है ना। तो इसी तरह से जैसे हमने एस्ट्रॉयड का नाम दिया हुआ है, तो बेनू कुछ दिन पहले न्यूज़ में था। जापान किस पे रिसर्च कर रहा है, ये राइगू पे रिसर्च कर रहा है। आप लोग को लगता होगा कि कोई काम नहीं है, क्यों अंतरिक्ष में उड़ते हुए चट्टानों पे ये रिसर्च कर रहे हैं, क्योंकि जब हम उस चट्टानों के बारे में जानेंगे तो हमें पता चलेगा कि एक्चुअली ये एस्ट्रॉयड धरती से भी पहले बने हुए हैं और अगर हम उसके बारे में स्टडी कर लेते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि धरती जो है वो किस तरह से बनी हुई है, राइट, अंडरस्टूड। अब ना नेक्स्ट है न्यू हॉरिजन। न्यू हॉरिजन क्यों आ, क्यों लॉन्च किया गया था? तो न्यू हॉरिजन जो है ये नासा का मिशन है और ये कह रहा है कि भाई प्लूटो के बारे में तो अच्छे से जानकारी लिए नहीं तुम, और प्लूटो को अपने सोलर सिस्टम से ऐसे बाहर निकाल दिए। तो प्लूटो के बारे में और एक और चेरॉन के बारे में भी, ठीक है, ये जानना चाहता है, तो ये सारे मिशंस को लॉन्च किया गया है, राइट। चलेंगे नेक्स्ट हम देखेंगे, तो यही सब चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, कैसे कैसे हम लोग ने ये जो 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 चीज़ें हैं वो हमने पढ़ ली हैं, कुछ है नहीं इसमें। और प्लूटो के बारे में आप जानते हैं कि पहले जब आप बचपन में पढ़ते होंगे तो सोलर सिस्टम में आप पढ़ते होंगे कि नौ ग्रह है, और फिर हमने पढ़ा कि नहीं भाई आठ ही ग्रह है, प्लूटो को ग्रह नहीं मानेंगे। ओके, अगला स्कीम है, अब आ जाता है भारत पे। तो सुबह सुबह हम लोगों ने मछली के बारे में पढ़ लिया, उसके बाद हमने यूरोप, वेस्टर्न यूरोप के कंट्रीज़ घूम लिए जो यूरोपियन फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हैं, फिर हमने नदियाँ भी सारे पार कर लिए हैं। अब हम भारत आ जाते हैं स्पेस के बाद। भारत में हम क्या पूछ रहे हैं आपसे, क्या पूछ रही हैं सोनम आप? सोनम आप ना हर दिन पूछती हैं कि पढ़ना कैसे शुरू करना है एनसीईआरटी। पूछने से अच्छा है कि करके देखिए। जैसे अगर हम तुमसे पूछेंगे तैरना कैसे शुरू करना है, तो तुम हमको बताओगे कि मैम पहले अपने बॉडी को लाइट रखिए, फिर ऐसे हाथ हटाइए, हाथ ऐसे मोशन होना चाहिए, पैर का ऐसे मोशन होना चाहिए। लेकिन बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि आप पहले पूल में चले जाइए जिसमें पानी कम होगा और फिर वहाँ तैरना शुरू कर दीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। वैसे ही है कि जब आप पूछ रहे हैं कि ये बुक कैसे पढ़े, वो बुक कैसे पढ़े, तो हम यही कहना चाहेंगे कि एनसीईआरटी आप पढ़ना शुरू कर दीजिए, आपको पता चल जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देख लीजिए, है ना, आप पता चल जाएगा आपको। एक बच्चा पूछ रहा है कि Current Affairs कैसे पढ़ना है, तो ये जो हम जैसे पढ़ा रहे हैं वैसे ही पढ़ना है। रोज़ सुबह आठ बजे bpsc wallah पे आपका Current Affairs का क्लास होता है, वहाँ से आप पढ़ लीजिए। एनसीईआरटी आप पढ़ ली है सोनम, तो उसके बाद आप बाकी बुक्स को पढ़िए। आप पार्ट वन में हैं, बीए लिया हुआ है आपने, ठीक है, तो आप अपने बुक्स को पढ़िए। देखिए एक आपको आपका भ्रम होगा कि क्या पूछ देगा, ये पूछ देगा, वो पूछ देगा। अगर उसने एलिजिबिलिटी क्या लिखी हुई है, एक स्नातक डिग्री वाला इंसान चाहिए, यानी कि एक ग्रेजुएशन वाला इंसान चाहिए, तो वो आपसे मास्टर्स का उम्मीद नहीं रखेगा कमीशन, ठीक है, वो आपसे उसी लेवल का क्वेश्चन पूछेगा, राइट। चलेंगे तो अब हम देखेंगे यहाँ पे प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के बारे में क्या जानेंगे, तो आइए यहाँ पे बात करते हैं। पहले बारे में क्या लिखा हुआ है, तीन स्टेटमेंट है यहाँ पे, और आपको क्या बताना है कि कौन सा कथन यहाँ सही है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन हम आपसे जानबूझ के बनवा रहे हैं ताकि आपको कथनों वाले क्वेश्चन पे डर लगना बंद हो जाए। अब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, राइट। तो Mudra does not lend directly to micro entrepreneur individuals. लिखा जा रहा है कि मुद्रा सूक्ष्म उद्यमी का जो ये व्यक्तियों को सीधे ऋण नहीं देता है, ठीक है, तो कैसे टेढ़ा ऋण देता है, कैसे देता है? तो देखिए यहाँ पे ना तीन कैटेगरी है, शिशु, किशोर और तरुण, ठीक है।
जैसे बच्चा लोग बड़ा होता है तो ऐसे होता है ना कि बच्चा होता है, पहले शिशु होता है, फिर वो टीनेज में जाता है तो वो किशोर हो गया, किशोरी, किशोर अवस्था, और फिर तरुण हो गया। तो अगर पचास हज़ार तक का लोन लेना है तो वो शिशु में आ जाएगा, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड तक का। अगर पचास हज़ार से अप टू फाइव लाख तक का लोन लेना है तो वो आ जाएगा आपका किशोर में, और फाइव लाख से अप टू टेन लाख तक का लोन लेना है तो वो हो जाएगा तरुण में। तो इस तरह से ये लोन देता है, ठीक। अब ये मुद्रा डायरेक्टली लोन नहीं देता है, इसका मतलब है कि इसकी जगह कौन देगा, तो सिडबी है, ठीक है। इसको कौन चला रहा है, ये कंप्लीटली ओन्ड बाय किसके द्वारा है, तो ये सिडबी द्वारा ये ओन्ड है, small industrial development bank of India, fine. तो यानी कि पहला स्टेटमेंट सही है कि ये सीधे ऋण नहीं देता है, पहला कथन बिल्कुल सही है। सेकेंड स्टेटमेंट क्या है कि this scheme are collateral free loan. तो कहा जा रहा है कोलेटरल का मतलब क्या होता है कि जब हम कोई चीज़ गिरवी रखते हैं, अगर हमको दुकान के लिए लोन चाहिए तो हम अपने घर का कागज़ गिरवी रख दिए, अगर हमको घर खरीदने के लिए लोन चाहिए तो हम अपने गांव के ज़मीन का कागज़ गिरवी रख दिए, गाड़ी के लिए लोन चाहिए तो अपने घर वाला लोग को गिरवी रख दिए, आईफोन चाहिए तो घर के लोगों का किडनी गिरवी रख दी, मतलब what I am trying to say you are understanding, है ना। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, कोलेटरल रखते हैं, गिरवी रखते हैं बैंक में कुछ और उसके अगेंस्ट लोन लेते हैं। यहाँ पे ऐसा सिस्टम नहीं है, आपको कुछ भी कोलेटरल रखने की ज़रूरत नहीं है, ये अच्छी बात है। यानी कि हम सच में चाहते हैं कि जो हमारे माइक्रो यूनिट्स हैं, जो हमारे लघु सूक्ष्म उद्योग हैं, उसको हम बढ़ावा देना चाहते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट क्या है कि ये सही है। और थर्ड स्टेटमेंट क्या है कि ये ministry of commerce and industries के अंदर आता है। तो बस यहाँ पे थोड़ा सा गड़बड़ है, ये ministry of commerce and industries के अंदर नहीं आता, ये फाइनेंस एंड कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर आता है, ठीक है। तो ये फाइनेंस एंड कॉर्पोरेट अफेयर्स के अंदर ये आता है आपका मुद्रा। तो इसके कारण बस आपका तीसरा स्टेटमेंट जो है ये गलत हो जाएगा और आंसर हो जाएगा केवल तीन, यानी option number B. Fine, clear. और अब हम जानेंगे कि मुद्रा को हमने कब लॉन्च किया था। तो मुद्रा को जो लॉन्च किया गया था ये हो गया था 2015 में। मोदी जी जो हैं वो आते ही बोले कि सब छोटा छोटा लघु उद्योग को पैसा देके एकदम अमीर बना देंगे, ठीक है। तो मोदी जी ने इसको लॉन्च कर दिया, ये आप समझ चुके हैं, अंडरस्टूड है। चलिए यही सारी चीज़ें अगर आप देखना चाहते हैं तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। सिडबी ने इसको 100% जितना भी पैसा इसमें लगा है सिडबी द्वारा लगाया गया है, 100% ओन्ड ये सिडबी द्वारा है, लोन भी सिडबी ही देता है इसलिए डायरेक्टली नहीं देता, और ये 2015 में आया।
अब हमारे सामने एक मैप है चाइना का, ठीक। तो चाइना का ये मैप है और चाइना फिर से न्यूज़ में है। चाइना न्यूज़ में क्यों है? देखिएगा एक चीज़, चाइना का जो पूरा पॉपुलेशन है वो एक्चुअली ईस्टर्न साइड ज़्यादा जमा हुआ है। ईस्टर्न साइड क्यों जमा हुआ है? क्योंकि यहाँ पे ईस्ट चाइना सी है, येलो सी है, तो इस तरह से ये समुद्र के आसपास है। आप एक चीज़ नोटिस कीजिएगा ग्लोब में हमेशा, तो ग्लोब में आप हमेशा ये नोटिस कीजिएगा जब आप ज्योग्राफी और डिटेल में पढ़ेंगे, ये इक्वेटर है, इक्वेटर के आसपास जो जगह होती है वो जनरली ज़्यादा गर्म होती है, है ना। इक्वेटर के आसपास जो जगह होती है वो जनरली ज़्यादा गर्म होती है। गर्म होने का कारण क्या है? क्योंकि इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा पे सन की डायरेक्ट रेज पड़ते हैं, फाइन। और अगर इस जगह में, ये गर्म जगह में कहीं पे भी कोल्ड ओशन करंट है, ठीक, कोल्ड ओशन करंट आपने सुना होगा कि ओशन करंट को हमने कोल्ड, अगर वो पोल की तरफ से आ रही है तो कोल्ड बोलते हैं, और अगर वो इक्वेटर की तरफ से पोल की तरफ जा रही है तो हम उसको वार्म कहते हैं। तो अगर यहाँ पे कोल्ड ओशन करंट है तो कोल्ड ओशन करंट के कारण क्या होगा? कोल्ड ओशन करंट के कारण जगह गर्म है और ओशन करंट ठंडा है, तो लोग वहीं पे जाके ज़्यादा बसेंगे जहाँ जहाँ कोल्ड ओशन करंट है, उसी तट पे बसेंगे जहाँ कोल्ड ओशन करंट है, ठीक है। कोल्ड ओशन करंट होने का एक नुकसान भी होता है। नुकसान ये है कि अगर हवा उतना गर्म नहीं है जिसके कारण वो ऊपर जा पाए, उसके पास उतना ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी नहीं है कि वो ऊपर जाए और क्लाउड फॉर्मेशन हो पाए, तो वहाँ बारिश भी नहीं होती है। इस यही कारण है कि ट्रॉपिकल एरिया में कॉन्टिनेंट के पश्चिमी साइड, वेस्टर्न साइड डिजर्ट्स हैं, क्योंकि पश्चिमी साइड क्या है, कोल्ड ओशन करंट है, फाइन। और अगर हम पोल्स की बात करेंगे तो ये जगह क्या है, ये ठंडा देश है, तो ठंडे देश में क्या चाहिए इनको, वार्म ओशन चाहिए, है ना। तो वार्म ओशन चाहिए, वार्म ओशन करंट चाहिए, तो वार्म ओशन करंट जहाँ जहाँ है वहाँ लोग ज़्यादा बसे हुए हैं। ऑस्ट्रेलिया में आप देखेंगे कि ऑस्ट्रेलिया का जो ईस्टर्न साइड है जहाँ पे पर्थ है, है ना, ऑस्ट्रेलिया का जो ईस्टर्न साइड है जहाँ पे बड़े बड़े शहर हैं, पर्थ है, सिडनी है, मेलबर्न है, वहाँ पे लोग ज़्यादा बसे हुए हैं। कारण क्या है कि ऑस्ट्रेलिया एक ठंडा देश है और जहाँ पे वार्म ओशन ज़्यादा है तो ओशन करंट ज़्यादा है, वहाँ पे लोग बसेंगे, क्योंकि ठंडा देश में अगर ठंडा ओशन करंट है लोग वहाँ चिल्ड हो जाएंगे, है ना। सिमिलर बात आप समझ रहे हैं। अच्छा, पर्थ का नाम आया है तो पर्थ से भी एक बात कर ही लेते हैं। तो पर्थ न्यूज़ में रहा है, पर्थ न्यूज़ में क्यों रहा है? तो अभी हम ऑस्ट्रा हिंद कर रहे हैं। एक तो ऑस्ट्रेलिया का नाम सुनते ही रोना आ जा रहा है वर्ल्ड कप के बाद, लेकिन कोई बात नहीं, कल इंडिया जो है वो ऑस्ट्रेलिया से जीत गया है। अब जब बोले कि ये पूरा रामायण समाप्त हो गया है तो कोई फ़ायदा है नहीं, लेकिन स्टिल हम खुश हो सकते हैं। ऐसा नहीं है कि हम बहुत पीछे हैं और इंडिया ने दिखा दिया कि हम ऑस्ट्रेलिया को हरा सकते हैं। वो क्या हुआ जो फाइनल में नहीं हराए, दस मैच जीत गए लेकिन फाइनल्स में नहीं हराए, लेकिन तो भी अभी हम हरा रहे हैं। ओके, लेकिन हम मैच की बात नहीं कर रहे हैं।
हम जगह की बात कर रहे हैं, हम पर्थ की बात कर रहे हैं। पर्थ की बात हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे ऑस्ट्रा हिंद हो रहा है, ये सैन्य अभ्यास हम करते हैं इनके साथ, ठीक है। और ये जो ऑस्ट्रा हिंद 2023 है, ये कब कब हुआ है, तो ये सेकंड संस्करण है, सेकंड एडिशन है। इसका जो फर्स्ट एडिशन था वो कहाँ पे हुआ था? फर्स्ट एडिशन भारत में हुआ था। भारत में कहाँ हुआ था ये इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए। भारत में ये कहाँ हुआ है, तो ये राजस्थान में हुआ। और राजस्थान में कौन से जगह पे हुआ था, तो महाजन फायर फील्ड में ये हुआ था, ठीक है। तो महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में हुआ था राजस्थान के महाजन फील्ड फायरिंग रेंज में ये हुआ था, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के साथ हम ये सैन्य अभ्यास कर रहे हैं जिसका नाम है ऑस्ट्रा हिंद। तो ये सारी बातें भी हमने कर ली। फिर हमने ओशन करंट के बारे में जान लिया। बात है कि चाइना का एक तो मैप लगा के बैठे हुए हैं, लेकिन बोलने का मन नहीं कर रहा है। बात ये है कि निमोनिया फिर से यहाँ पे फैल रहा है, ठीक है। तो बच्चों में फिर से वही सारा सिम्टम्स जो कि कोविड के टाइम था, और निमोनिया का सिम्टम्स है कि लंग्स का बीमारी होता है निमोनिया, पानी भर जाता है, तो खांसी हो रहा है, फीवर हो रहा है, और इस तरह से फिर से वही सिम्टम्स है। मिड अक्टूबर के बीच में इसको देखा गया है। डब्ल्यू एच ओ भी क्या कोशिश कर रहा है कि डब्ल्यू एच ओ भी कह रहा है कि भाई अब इसके बारे में हम सारा इन्फॉर्मेशन पहले ही सीख कर लेंगे, पिछले बार की तरह ना हो कि हम लेट हो जाएं, ठीक है। तो ये सारे सिम्टम्स हैं। और यहाँ पे स्कूल्स भी बंद हो गए हैं, चाइना के जो स्कूल्स वगैरह हैं वो भी बंद हो गए हैं। आप जानते हैं कि माइकोप्लाज्मा निमोनिया रेस्पिरेटरी एक डिजीज़ है, राइट। तो मेरा उद्देश्य आपको डराना नहीं है, मेरा उद्देश्य है कि आप थोड़ा सा सतर्कता करिएगा, पानी थोड़ा गर्म पीजिएगा। अभी ठंड का मौसम शुरू हो रहा है तो सुबह में अर्ली इन द मॉर्निंग गर्म पानी से शुरुआत कीजिए। और कहीं पे भी बाहर जा रहे हैं, अगर लगता है कि धूल वगैरह ज़्यादा है या कुछ ऐसा है तो आप मास्क लगा के अभी भी जा सकते हैं, है ना। चलें ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे। नेक्स्ट इनका पिक्चर आपको दिख रहा है। अब ये कौन है और क्यों न्यूज़ में है? आम, तो ये व्यक्ति भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। इनका नाम है गीट, ठीक है। ये कौन से कंट्री के हैं? तो इनका नाम है गीट विल्डर्स। कंट्री कौन सा है? कंट्री है नीदरलैंड। तो ये डच हैं। डच, डच कहाँ के लोगों को कहते हैं? डच हम नीदरलैंड्स के लोगों को डच कहते हैं, ठीक है। आजकल एक थॉट जो पूरे वर्ल्ड में ये छितराया जा रहा है, छितराया जाना यानी कि ये स्प्रेड होते जा रहा है, वो है नेशनलिस्ट होने का थॉट, है ना, कि हम राइट विंग पॉलिटिक्स में चलेंगे, नेशनलिस्ट हो जाएंगे, यानी कि अपने देश के लोगों के बारे में बात करेंगे। If इफ़ अमेरिका के प्रेसिडेंट को चुना जा रहा है तो अमेरिका के प्रेसिडेंट बात करेंगे कि भाई हम अमेरिकन को जॉब कैसे दिलाएं, भारत के लोगों की बात की जाएगी तो मोदी जी जो है वो राइट विंग पॉलिटिक्स, तो ये आजकल चल रहा है। तो लोग बात करते हैं कि भाई हम अपने देश की बात करेंगे, हम शरणार्थियों को जगह नहीं देंगे, हम माइग्रेंट्स के खिलाफ हैं। फिर एक थॉट आता है, क्योंकि आप जानते हैं कि मतलब this is not my view, this is the editorials view, तो इनका व्यू भी है। तो एक थॉट आता है कि क्योंकि इस्लामिस्ट मिलिटेंट ग्रुप्स बहुत ज़्यादा होते हैं तो एंटी इस्लामिक थॉट भी आजकल बहुत ज़्यादा प्रिवेल कर रहा है, जो कि आजकल आप देखेंगे तो ये ऑलमोस्ट हर कंट्री का ये कहानी है, है ना। और जो इस्लामिक कंट्री नहीं है उसका नहीं, जो नॉन इस्लामिक कंट्री है उनका ये कहानी है। और लोग इसी थॉट को ज़्यादा प्रोत्साहन दे रहे हैं या ज़्यादा फेलिसिटेट कर रहे हैं, ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। यही कारण है कि इनकी पार्टी को 37, ठीक है, 37 सीट्स मिले हैं। ये जो नीदरलैंड है इसका जो पार्लियामेंट है ये 150 मेंबरशिप का है, यानी कि जिसको 76 मिल जाएगा उसका पार्टी बन जाएगा, उसमें से 37 इनको मिले हैं, है ना। जो पिछले बार मेजॉरिटी पार्टी थी उसको 34 मिले थे पिछले बार, अब उसको 10 सीट कम मिले हैं, यानी कि 24 सीट मिले हैं। अब नीदरलैंड का अगर आप थोड़ा सा समझेंगे कैलकुलेशन, तो वो यहाँ पे बहुत सारा कोलिजन से ही फॉर्म होता है, यानी कि बहुत सारे छोटे छोटे कंट्रीज़ हैं जो कि कोलिजन करते हैं और ये कोलिजन गवर्नमेंट ही ज़्यादा गठबंधन वाला ही ये फॉर्म होता है। कुछ दिन पहले आपने एक नुपुर शर्मा का बयान सुना होगा, तो वो कुछ एंटी इस्लामिक उनका थॉट था, बीजेपी की थी, तो इन्होंने, जबकि she was not so important कि कोई बाहर का पॉलिटिक्स का व्यक्ति उस पर कमेंट करेगा, लेकिन इन्होंने उस पर कमेंट किया था और ये उनको सपोर्ट कर रहे थे, है ना। ये 1988 में आए पॉलिटिक्स में। इनके पार्टी का नाम है पार्टी फॉर फ्रीडम, ठीक है, तो इनकी पार्टी का नाम है पार्टी फॉर फ्रीडम और काफ़ी चर्चा में रहे हैं, तो इसलिए मैंने भी आपको बता दिया कि अगर मान लो न्यूज़ में तुम लोग सुनोगे तो ऐसा ना समझो कि मैडम ने नहीं बताया, आपको भी सब कुछ पता है। अब इनमें ये अगेंस्ट माइग्रेंट्स भी हैं, ठीक है, ये कहते हैं कि भाई हम अपने देश में, हमारे पास संसाधन कम है तो हम अपने देशों की, देश के लोगों की बात करेंगे, हम बाहर से आने वाले लोगों की बात नहीं करना चाहते हैं। मुस्कान, हम आपको देंगे टाइम, ठीक है। और लेकिन इसमें एक कंट्रोवर्सी क्या है कि अगर इनकी मदर की बात की जाए तो इनकी मदर हाफ इंडोनेशियन है, तो उस पर ये कुछ नहीं बोलते हैं, उस पर कभी ये कमेंट नहीं करते हैं, लेकिन ये सारा चीज़ चर्चा में रहा जो कि हमने बात कर ली। फाइन, नेक्स्ट क्या क्या कोई क्वेश्चन पूछना है आपको? क्लास की टाइमिंग आठ बजे होती है, सुबह सुबह आठ बजे होती है, जनरली एक घंटे का क्लास होता है, नौ बजे तक ये क्लास चलती है। Current Affairs की ये क्लास है जिसमें आपके एग्जाम में जो भी Current Affairs आएगा वो यहीं से आएगा और आप इसको ध्यान से देख सकते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट पिक्चर है हमारे पास गिरीश चंद्र मुर्मू का, जीसी मुर्मू। तो जीसी मुर्मू है और ये कौन है हमारे देश के लिए? ये हमारे देश के लिए सीएजी है, controller and auditor general of India, article number 148।
तो बी आर अंबेडकर कहते हैं कि डेमोक्रेसी का चार पिलर है, सुप्रीम कोर्ट है, सीएजी है, यूपीएससी है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है। तो उसमें से एक पिलर सीएजी भी है, यानी कि controller and auditor general of India. इनका मेन पर्पस क्या है कि ये पब्लिक पर्स, यानी कि जो सरकार के पास जो जनता का पैसा है उसको ये प्रोटेक्ट करते हैं, है ना, उसको ये प्रोटेक्ट करते हैं। गिरीश चंद्र मुर्मू अभी क्यों न्यूज़ में है ये, तो ये एक्सटर्नल ऑडिटर बन गए हैं, ये एक्सटर्नल ऑडिटर बन गए हैं। ये हमारे देश के तो हैं ही सीएजी, लेकिन ये साथ ही साथ एक्सटर्नल ऑडिटर बन गए हैं। ये भारत के लिए बहुत ही गौरव की बात है कि ये यूनाइटेड नेशन के पैनल में एक्सटर्नल ऑडिटर तो थे ही, साथ ही साथ इनको वाइस चेयरपर्सन भी वहाँ पे बना दिया गया है। ठीक है, तो ये एक अपॉइंटमेंट इनका हुआ है, वाइस चेयरपर्सन ये बन गए हैं, राइट। नेक्स्ट हम बात करेंगे, क्रिकेट की बात नहीं कर रहे हैं हम, एफ वन रेसिंग की बात कर रहे हैं। और एक्चुअली अगर आपको मोटिवेशन लेना है तो आप मैक्स वर्स्टेपन से मोटिवेशन ले सकते हैं कंसिस्टेंसी का। सोचें कि अगर आप अपने लाइफ में कभी किसी टॉप पोजीशन पर पहुंच गए, BPSC exam में तुम्हारा ए I R one हो गया, उसके बाद तुम्हारा क्या थॉट होगा कि अब कंबल ओढ़ के जो सोएंगे और कोई हमको डिस्टर्ब नहीं करेगा, उठेंगे तो सीधे पिज़्ज़ा ऑर्डर करेंगे और सिर्फ ऐश करेंगे और कोई मेहनत नहीं करेंगे। ये आपका थॉट है, मतलब जनरल थॉट हम बात कर रहे हैं, सैम्पल साइज जो मैंने एक्सपेरिमेंट किया है उसका थॉट हम बात कर रहे हैं, ठीक। लेकिन अगर कोई ऑलरेडी फर्स्ट पोजीशन पे है लेकिन तो भी वो कंसिस्टेंटली मेहनत कर रहा है अपने पोजीशन को मेंटेन रखने के लिए, तो मैक्स वर्स्टेपन से आप इसका इंस्पिरेशन ले सकते हैं। आप देखें यहाँ पे 2023 में जितने भी एफ वन रेसिंग हुए हैं, तीन को छोड़ के जो कि हमें याद रखना है, वो सब मैक्स वर्स्टेपन ने जीता है, है ना। बोल रहे हैं हाँ हम कम्बल ओढ़ के सोएंगे, अच्छा। तो ये Brazilian, Sao Paulo, Italian, Dutch, Hungarian, British, Australian, Austrian, Canadian, Spanish, Monaco, Miami, Australian, Bahrain, Japan, सब किसने जीता है? मैक्स वर्स्टेपन ने जीता है। और अभी रिसेंटली इन्होंने वेगन में भी हो रहे ग्रैंड प्रिक्स को भी जीत लिया है। तो आपके लिए याद रखना बड़ा अच्छा हो गया है, ये इन्होंने आपका सिलेबस कम कर दिया है। कह रहा है कि नहीं पिज्ज़ा नहीं खाएंगे, मुर्गा खाएंगे उठते ही, ठीक है। तो मुर्-, मुर्गा झोड़ और भात खा लेना और फिर वापस सो जाना, है ना। चलिए तो हम देखेंगे यहाँ पे, तो मैक्स वर्स्टेपन के अलावा सर्जियो पेरेज हैं, जो कि सर्जियो पेरेज कहाँ के, मेक्सिको के हैं। इन्होंने, सर्जियो पेरेज ने दो जीता है। आप ये याद रख लीजिएगा कि सऊदी अरेबिया और अजरबैजान सर्जियो पेरेज ने जीता है, और कार्लोस नेज ने कौन सा जीता है, ये स्पेन के हैं, इन्होंने सिंगापुर जीता है। तो ये तीन को छोड़कर बाकी सब नीदरलैंड्स के मैक्स वर्स्टेपन ने ही जीत लिया है, ये आपको ध्यान रखना है। फाइन, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। ये कौन है, तो इनका नाम है कोलिन जैक्सन। कोलिन जैक्सन पहले क्या करते थे, ये 110 मीटर हर्डल रेस का वर्ल्ड रिकॉर्ड इनके पास था, previous holder of 110 metre hurdle race. और अब इनको इंटरनेशनल एम्बेसडर बना दिया गया है टाटा स्टील कोलकाता 25K ने इनको क्या बना दिया है, अपना एम्बेसडर बना दिया है। तो ये नाम आप बस याद रखिएगा, पूछा जा सकता है कि Colin Jackson recently in news ये किस स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। तो ये देखिए स्पोर्ट्समैन से आप समझें, अभी आप विराट कोहली को इतना ज़्यादा ट्रोल कर रहे हैं और रोहित शर्मा को कह रहे हैं कि जा हार गया, फाइनल हार गया, लेकिन वो ऑलरेडी उन्होंने अपने लाइफ में सब कुछ अचीव कर लिया, उसके बाद भी वो देश के लिए मेहनत करते जा रहे हैं और तुम यहाँ मुर्गा और झोड़ का बात कर रहे हो, हैं। चलिए कह रहे हैं कि अच्छा नौकरी लगे तो शादी करेंगे, हाँ एकदम लाइन तो लग ही जाएगा तुम्हारे लिए घर के बाहर। अगला अगला हम मैप देखेंगे वनुआतु। वनुआतु कौन सा जगह है? तो वनुआतु आप देखिएगा ऑस्ट्रेलिया के पास ये जगह है, ये कंट्री है, है ना। और इसका कैपिटल क्या है? इसका कैपिटल है पोर्ट विला। वनुआतु पहले भी पढ़ चुके हैं वनुआतु के बारे में, छोटा सा आइलैंड है, आइलैंड आर्चीपेलागो है। आर्चीपेलागो का मतलब क्या होता है? द्वीप समूह, बहुत सारे द्वीप का ये समूह है जिसका नाम है वनुआतु। क्यों पढ़ना पड़ रहा है वनुआतु के बारे में? इसमें पहले तो ये जान लीजिए कि इसमें तेरह इंपॉर्टेंट जो मेजर आइलैंड्स हैं वो तेरह है, थर्टीन आइलैंड्स हैं, और साथ ही साथ बहुत सारे छोटे छोटे भी आइलैंड्स हैं, ठीक है, तो स्मॉल आइलैंड्स भी हैं, है ना, यस। और यहाँ पे अर्थक्वेक आ गया। अर्थक्वेक का मतलब, अर्थक्वेक मतलब भूकंप। 6.7 रिक्टर स्केल में इसका इंटेंसिटी है, इसका ये अर्थक्वेक आ गया। आर्चीपेलागो है, द्वीप समूह है, ऑस्ट्रेलिया के आप देख रहे हैं कि ईस्टर्न साइड में है। इसमें एक जगह है, आपसे अगर पूछा जाए कि लापिटा साइट, ऐसे तो हम बहुत ही आपको स्पेसिफिक बात बता रहे हैं। देखिए इस करंट अफेयर से आपको हम एक बात बोल सकते हैं कि अगर आप ध्यान से पढ़िएगा, है ना, और उसके बाद आप इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहे हैं या द हिंदू पढ़ रहे हैं या कोई भी न्यूज़ चैनल देख रहे हैं, कुछ भी, तो आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि भाई सामने जो भी न्यूज़ चल रहा है हमको उसके बारे में जानकारी है। इतना हम अश्योर करते हैं आपको कि कभी ऐसा नहीं होगा कि कोई न्यूज़ हो तुमको एकदम ये हवा ही नहीं लगा कि भाई क्या बात हो रही है। तो हर सब्जेक्ट में जो भी न्यूज़ चल रहा है उसका आपको जानकारी हो जाएगा। तो सिर्फ BPSC ही नहीं, अगर आप और भी किसी एग्जाम के बारे में सोच रहे हैं, जैसे आप यूपीएससी के बारे में सोच रहे हैं, बाकी स्टेट पीसीएस के बारे में सोच रहे हैं, या और भी हैं, बिहार दरोगा हैं, किसी भी एग्जाम के बारे में आप सोच रहे हैं, तो current affairs आप कवर अप आपका हो जाएगा। तो बार बार आप जो पूछते हैं कि क्या ये BPSC, कोई भी ऐसा थोड़ी लिखा हुआ है कि BPSC में वनुआतु के बारे में पूछा जाएगा और यूपीएससी में लैपिटा साइट के बारे में पूछा जाएगा, कहीं पे भी कोई भी क्वेश्चन आता है, है ना, तो आप यहाँ से कवर कर लीजिए। इतना एश्योरेंस हम आपको दे सकते हैं, रोज रोज एक ही बात हम नहीं बोलते हैं। अब लैपिटा साइट पूछा जाएगा, लैपिटा साइट रिसेंटली न्यूज में रहा है। ये लैपिटा जगह कहाँ पे है? ये वनुआतु में ये जगह है।
और वनुआतु में ये जगह है क्योंकि वनुआतु के लिए इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि यहाँ का ये पहला ऐसा जगह है, पहला ऐसा जगह जिसको यूनेस्को में वर्ल्ड हेरिटेज का खिताब मिला। यूनेस्को में वर्ल्ड हेरिटेज है ना, हमारे देश से भी बहुत सारे ऐसी जगहें हैं जिसका, जिसको किस चीज़ का खिताब मिला है, वर्ल्ड हेरिटेज का खिताब खिताब मिला है। और ये लैपिटा को 2008 में ये जगह में ये खिताब मिला था, है ना। ओके, हाँ, नेक्स्ट हम देखेंगे, नेक्स्ट एक और लास्ट टॉपिक है आज का। तो ये आपको इंडिया दिख रहा है, इंडिया में एक स्टेट है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में एक शहर है जिसका नाम है पुणे। तो हम बात कर रहे हैं पुणे शहर का। पूछा जाएगा कि पुणे शहर किस नदी पर ये सिचुएटेड है, तो ये पावना नदी पे सिचुएटेड है, पावना नदी पे। अभी न्यूज़ क्या था कि एक लॉन्ड्री का कंपनी था और ये अपना गंदा पानी इस पावना नदी पे बहाए जा रहा था, तो इस कारण से ये न्यूज़ में आ गया। और ये जो आपका नदी है ये पुणे को अलग करता है किससे, तो ये पिपरी छिंदवाड़ा एरिया से, पिपड़ी है ना, पिपड़ी से इसको अलग करता है, छिंदवाड़ा एरिया से इसको अलग करता है। तो ये नदी आपसे आपसे न्यूज़ में पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा शहर है जो कि पावना नदी पे सिचुएटेड है और पावना नदी पे ये सिचुएटेड है। पावना नदी कहाँ पे है, तो ये पुणे जो है पावना नदी पे सिचुएटेड है जो कि महाराष्ट्र में, राइट। तो this is all. आज हम एक आंसर डिस्कस कर लेते हैं। मैंने आपको एक क्वेश्चन बोला था, comparative study of economic development of India and Bihar. तो ये क्वेश्चन का आंसर मुझे मिला है। ये आंसर किनका है मैं बता दूं एक बार। और आप लोग में एक चीज़ मैं नोटिस कर रही हूँ कि धीरे धीरे आंसर राइटिंग बहुत अच्छा हो गया था, बहुत सारे स्टूडेंट रेगुलर आंसर लिख रहे थे, लेकिन अब जो है आप लोग फांकी मारने पे एकदम उस्ताद हो गए हैं। तो ये आंसर नेहा रफ़ीक का है। नेहा रफ़ीक आपका आंसर है, अच्छा आंसर है। जिन्होंने बिल्कुल भी नहीं लिखा है तो वो नेहा रफ़ीक का आंसर देख सकते हैं। इंग्लिश में इन्होंने लिखा है, हिंदी में भी एक दो अच्छे आंसर्स मुझे मिले हैं। थोड़ा सा आप लोग बेस राइटिंग और बेहतर कीजिए। रूही आपका भी आंसर अच्छा था, हिंदी में आपने लिखा था। लेकिन देखिए जब ना इस टाइप के इंटरेस्टिंग टॉपिक आए तो देखने में, अब जैसे इन्होंने ग्राफ बनाया यहाँ पे, या फिर इन्होंने इस तरह से चार्ट बनाया, मतलब आप पहले समझे ना कि मुझे मज़ा कब आएगा, मैं क्यों पढ़ूंगी कोई लंबा चौड़ा आंसर, जब मुझे देखने में वो इंटरेस्टिंग लगेगा, ठीक है। तो रूही, एक रूही है, दूसरी वाली रूही सहानी, आपका भी आंसर अच्छा था, आपने एक ट्रायंगल बना के दिखाने की कोशिश की है। तो सारे आंसर्स मैंने पढ़े हैं, ऐसा मत सोचिएगा कि कोई आंसर पढ़ा है नहीं पढ़ा है, ऑलमोस्ट सारे आंसर्स ही मैंने पढ़े हैं। बहुत लेट नाइट अगर किसी ने भेजा है तो उसको मैं आज पढ़ लूँगी।
है ना। मनी बिल और फाइनेंस बिल पे मुस्कान ने मुझे लेट आंसर भेजा है। बाकी कंसिस्टेंसी में राज स्वाति आपका आंसर अच्छा आ रहा है, रूही का आंसर अच्छा आ रहा है, रूही सिंह वाली रूही। और कुछ बच्चे जो हैं वो कंसिस्टेंट आंसर लिख रहे हैं, बाकी सब कोई नहीं लिख रहे हैं, तो आप लोग प्लीज़ आंसर कंसिस्टेंट लिखें। जिन्होंने अभी तक कोई भी आंसर नहीं लिखा है, अगर आपको नहीं दिख रहा है कोई बात नहीं, पीडीएफ में दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिएगा इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इन्होंने बताया कि किस तरह से मेजर होता है, उसमें कौन कौन से कंसर्न्स हैं, फैक्टर्स हैं, भारत का अभी का स्टेटस इन्होंने बताया है, रिसेंटली क्या Current Affairs है वो इन्होंने बताया है, बाकी देश से कंपैरिजन इन्होंने बताया कि भारत अभी पांचवें पोजीशन पे है, है ना। यहाँ पे बस आप एक काम कर सकती थी, अगर आपको याद रहता, ऐसे जैसे आप अभी घर में लिख रही हैं ना, प्रैक्टिस पेपर है, तो यहाँ पे आप मेंशन कर दीजिए जो ग्राफ आपने बनाया है कि अमेरिका कितने ट्रिलियन का है, चाइना कितने ट्रिलियन का है, ये सब कितने ट्रिलियन का है। इससे यही होगा कि अभी आपको याद रहेगा, अगर अभी आप अपने आंसर प्रैक्टिस में लिख रहे हैं तो हो सकता है एग्जाम तक याद रहे, राइट। मेजर स्टेप्स क्या क्या लिए गए हैं, अब इसमें क्या मिसिंग था, आपको इस मेजर स्टेप्स को थोड़ा सा डिफाइन करना था। BPSC में आंसर्स लंबे पूछे जाते हैं, 38 मार्कर पूछे जाते हैं। प्लीज़ ये काम ना करें कि आप सिर्फ पॉइंट लिख के छोड़ दें, पॉइंट को आपको एक्सप्लेन करना ही पड़ेगा। फाइन। बिहार के डेवलपमेंट के बारे में आपने लिखा है, लेकिन अभी भी ना मतलब थोड़ा सा क्या हो रहा है कि जो असली रीज़न है वो सब थोड़ा मेंशन नहीं है। देखिए ऐसा होगा कि आप लोग जो भी मटेरियल खोज रहे हैं, जो भी सोर्स खोज रहे हैं, उसमें सब कुछ नहीं लिखा हुआ रहेगा। तो अब बिहार में जैसे इन्होंने लिखा है कि production, health care sector, manufacturing, sugar, dairy और फूड प्रोसेसिंग, इसमें पोटेंशियल है, लेकिन व्हाट इज द रीज़न कि बिहार इज लेफ्ट बिहाइंड, है ना। तो रीज़न आप बताएं कि क्या कारण है। पॉलिटिकल विल इसका कोई बहुत स्ट्रॉन्ग कारण है, तो पॉलिटिकल विल को आप डिफाइन करें, कास्ट पॉलिटिक्स को आप डिफाइन करें, यानी जितने ज़्यादा आप जगह को और एक्सप्लोर कर सकते हैं। अभी आपको Current Affairs में जो एडिटोरियल का आप हेल्प ले सकते हैं, बिहार फिर से विशेष राज्य की मांग कर रहा है, तो आप उस एडिटोरियल को पढ़ सकते हैं और बता सकते हैं कि बिहार का तर्क क्या है, क्या फैक्टर्स हैं। तो आपको समझ में आएगा कि झारखंड के अलग होने के बाद हमारे मिनरल रिसोर्सेज अलग हो गए, तो इस कारण से हमारे पास कोई मिनरल्स है नहीं जिसके बलबूते पर हम डेवलप करें, उसको आप आंसर में मेंशन कर सकते हैं। या हमारे आप ज्योग्राफिकल लोकेशन को बता सकते हैं कि हम जो है वो समुद्र से टच नहीं कर रहे हैं, जिसके कारण हमारा एक्सपोर्ट के लिए हम दूसरे स्टेट्स पर डिपेंडेंट हैं, हमारा एक्सपोर्ट उतना ज़्यादा बेहतरीन नहीं हो रहा है। लघु उद्योग और जो अभी एमएसएमई जो सबसे ज़्यादा भारत में एक्सपोर्ट करता है और लोगों को एम्प्लॉय करता है, वो बिहार में उतना ज़्यादा नहीं है। बिहार के लोग ज़्यादा पलायन करते हैं, ज़्यादा माइग्रेट करते हैं, अब तो दूसरे कंट्रीज़ में जाने लगे हैं। उसका कारण यह है कि यहाँ पे उतना ज़्यादा पोटेंशियल नहीं है। तो उस सब चीज़ों को आप एक्सप्लेन करें। ये अच्छा आंसर था बिहार के बारे में एक्सप्लेन करके इकोनॉमिक टर्म्स में लिख सकते थे, राइट। सो इसको आप एक और बार कोशिश करें फिर से लिखने का, और मुझे कमेंट सेक्शन में कुछ कुछ आंसर भी बताइएगा, जैसे कि बिहार का स्टेट मछली कौन सा है, है ना। So this is all about today's session. Thank you for the session. All the very best. जय हिंद।